बरसाने में राधा रानी के मंदिर में घूमने के बाद, दर्शन करने के बाद हम पहुँचे कीर्ति मंदिर। ये मंदिर इतना खूबसूरत है, एक बात मैं आप लोगों को बता देती हूँ, यहाँ पे जो आप नशे की चीज़ लेके नहीं जा सकते और इस मंदिर के आसपास और इस मंदिर के अंदर इतनी सफ़ाई है। जब मैं पिछली बार यहाँ पे गई थी तो यहाँ पे हमें सिक्योरिटी गार्ड ने रोक लिया था क्योंकि हम होली से पूरे रंगे हुए थे और उन्होंने अंदर मंदिर के अंदर जो पिलर होते हैं वहाँ पे पूरा रैपर लगाया हुआ था ताकि यहाँ पे गंदगी ना फैले और हमारा जो कलर है वो किसी भी पिलर पे ना लगे। तो ये मंदिर बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और यहाँ पे भी राधा कृष्ण की मूर्ति है और मम्मी को ये मंदिर बहुत पसंद आया। यहाँ से जाने के बाद मम्मी बस इस मंदिर के बारे में ही बात कर रही थी कि मुझे वो मंदिर बहुत ज़्यादा पसंद आया और पसंद आता भी क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पे हर जगह राधा कृष्ण बसे हुए हैं और उनका प्रेम जो है हर जगह पे है। आप लोग भी कभी varindavan आओ तो यहाँ पे ज़रूर जाना। इस मंदिर का नाम है कीर्ति मंदिर और यहाँ पे ज़रूर दर्शन करना और यहाँ की खूबसूरती के नज़ारे लेना। इसके बाद हमारी बस आ गई क्योंकि हमने अभी एक और लोकेशन पे जाना था नंदगांव। वहाँ मैं गई नहीं थी क्योंकि उस टाइम मैं बीमार हो गई थी, मेरे से चला ही नहीं जा रहा था क्योंकि उस दिन हम बहुत चले थे। तो हम दोबारा से बस में बैठ गए, सारी सवारियाँ बस में बैठ गई और हम पहुँचे नंदगांव। नंदगांव का आप नज़ारा देखोगे तो सभी ने एक जैसे घर का कलर करवाया था। तो नंदगांव है, ये है मथुरा में, यहाँ पे आप लोग ज़रूर विजिट करना और यहाँ की खूबसूरती के भी नज़ारे लेना। सफाई यहाँ पे थोड़ी अच्छी थी वैसे, पर varindavan में इतनी गंदगी है। हम लोगों को जब भी हम टूरिस्ट बाहर जाते हैं तो हमें सफाई का विशेष ध्यान रखना है, वहाँ पे गंदगी नहीं फैलानी है। तो यहाँ पे ऐसा माना जाता है कि जब कृष्ण भगवान को उनके मामा जो कि कंस थे वो उनको परेशान लगे करने, तो नंद बाबा ने जो है यहाँ पे घर बनाया था। गोपाल भैया मुझे यही बता रहे थे कि यहाँ पे किसी का भी जादू टोना नहीं चलता है। और जब वो उनको परेशान करते थे, कंस कृष्ण को परेशान करते थे, तो उसके बाद वो यहाँ रहने के लिए आ गए थे नौ साल के लिए और पचास दिन वो यहाँ पे रहे हैं।
जादू टोना नहीं चलता यहाँ किसी का। पर्वत है ऊपर।
हाँ ये पहाड़ पहाड़ ही है छोटा सा।
चलो देखते हैं। लड्डू गोपाल जी और उनके वस्त्र।
तो मैंने और मम्मी ने यहाँ पे एक गाना गाया और बहुत ही प्यारा गाना था वो। और उसके बाद मैंने दर्शन करके बाहर बैठ गई और मेरे साथ भी गंजू भैया भी बैठ गए बाहर। मम्मी गई थी दर्शन करने के लिए और उसके बाद फिर हमने दर्शन वगैरह किए और हम निकले यहाँ से बाहर, क्योंकि अभी हमें अपने रूम पे भी पहुँचना था और रूम पे पहुँच के हमें रेस्ट भी करनी थी, क्योंकि एक और दिन था अभी हमें यहाँ पे varindavan में तीन दिन के लिए हम यहाँ पे आए हुए थे।
फिर हम सीढ़ियों से उतरे और उसके बाद वापस अपनी गाड़ी के पास चले गए। तब को हम गाड़ी के पास पहुँचे, मम्मी ने बोला कि मैंने अब आइसक्रीम खानी है तो आइसक्रीम दो ले ली, पहले दो रह गई थी वो ले रहे थे। मम्मी ने ली एक अपने लिए, एक पापा के लिए और एक उस्ताद जी के लिए और गंजू भैया के लिए। मेरा तो फास्ट था इसलिए मैंने कुछ भी नहीं खाया पूरे दिन में। ये थी उस्ताद जी की आइसक्रीम जो कि बहुत ही लेट लेट करके हर एक चीज़ बहुत ही समय लगा के खाते हैं। खाना ये चार चार दिन नहीं खाते हैं, नींद ये पूरी करते नहीं है। और उसके बाद हम निकल पड़े varindavan के लिए, जहाँ पे हमारा कमरा था। उसके बाद मैंने पूजा करनी थी और उसके बाद मैंने भोजन ग्रहण करना था। मेरा फास्ट था तो बिल्कुल सिंपल खाना मंगवाया था और ये थी सेव भाजी और दाल और नान। तो उस्ताद जी मम्मी को बोल रहे थे कि दो रोटी खा लो आप भी, मम्मी मना कर रहे थे। मैंने पूजा की, उसके बाद फिर मैंने खाना खाया और फिर दोबारा से हम varindavan की ओर निकल पड़े। I hope दोस्तों आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। इसका नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe.